हेलो सद्गुरू मैं एबी डिविलियर्स और मेरा आपसे सवाल है कि अगले हफ़ते लोटरी में कौन सा नंबर खुलेगा मैं मजा कर रहा था मैं पूरी संजीदी के साथ पूछ रहा हूँ कि हम साउथ अफरीका वासियों का हम भारत और साउथ अफरीका वासियों का इतिहास बड़ा परिशानियों से भरा रहा है रंगभेद और जातिवाद हिंसा का इतिहास मेरा आपसे सवाल यह है कि हम अपने इतिहास को कैसे सुधार सकते हैं उसे बिना भूले कैसे सुधार सकते हैं और अगर सुधार नहीं सकते तो कैसे सभी दक्षिन अफरीका वासियों की मानसिक्ता पॉजिटिव और आश्रावादी कर सकते हैं जिसमें देश को बदलने और इसे बहतर बनाने की सोचो मैं वास्ताओं मैं मानता हूँ कि हम एक देश के रूप में सबल और शक्तिशाली राष्ट्र हैं और हम एकमत हो जाएं तो हम दुनिया को बदल सकते हैं लेकिन हम यह कैसे कर सकते हैं धन्यवाद एबी लोटरी के बारे में मैं आखिर में बात करूँगा अगर मैं अभी आपको नंबर दे दूँगा तो अगर लोगों को पता चल गया कि आपने लोटरी जीती है तो आप खत्रे में पड़ जाओगे अगर आपकी जेब खाली है और आप ये घोशना कर दो कि मैंने लोटरी जीती है तो बहुत संभावना है कि आप पर हमला हो जाए और मैं नहीं चाहता कि ऐसा हो क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप आगे भी बॉल पर हमला करते रहें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ भारत में भी लोग आपकी बैटिंग को पसंद करते हैं सिर्फ उस समय को छोड़ कर जब आप भारत के खिलाफ बैटिंग करते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने आफरिका के लिए ड्रेस पहन लिये तुर्भाग यसे मानव समाजों में कई दुखद, भयानक और खराब घटनाए हुई है या कहें कि की गई है लेकिन यही मानव इतिहास रहा है हर देश के इतिहास में दर्द भरी, भयानक और खराब परिस्थितियों का इतिहास रहा है हो सकता है साउथ आफरिका का इस दर्द में हिस्सा दूसरों के मुकाबले ज्यादा रहा हूँ आफरिका निश्चित रूप से एक अद्भुत महाद्वीब है आफरिका पिछले 200 वर्षों में अत्याधिक दर्द और पीड़ा से गुजरा है और कई भागों में आज भी पीड़ा जहेल रहा है अब इसका हल क्या है? आगे कैसे बढ़ा जाए? हम इतिहास को कैसे सुधार सकते हैं? जिसको हम इतिहास कहते हैं उसका अब अस्तित्व नहीं है, तो हम उसे ठीक नहीं कर सकते वो दुनिया में मौजूद नहीं है, इसलिए हम उसे ठीक नहीं कर सकते लेकिन वो हमारे दिमाग और दिल में मौजूद है दर्द भरा इतिहास जो दुनिया के कई देशों ने जहिला है भरत ने भी जहिला है वो अब मौजूद नहीं है लेकिन हमने उसे अपने दिमाग और अपने दिल में जिन्दा रखा हुआ है निश्चित रूप से हमें इसे भूलना नहीं चाहिए क्योंकि यदि हम इसे भूल गए तो हो सकता है हम खुद को फिर से उसी गड़े में गिरा दें लेकिन हम उसे ठीक नहीं कर सकते जो मौजूद नहीं है या जो गुजर चुका है वो हजारों लोग जिन्होंने लड़ाई लड़ी और जो शहीद हुए अपने देश की आजादी के लिए और दुनिया में देश को वर्तमान स्थिती में लाने के लिए उनका योगदान जाया नहीं जाना चाहिए महान नेता जैसे स्टीव बीको, निल्सन मंडेला यदि उनका योगदान बेकार न जाने देना है तो ये आवश्यक है कि साउथ आफरिका के लोग ये समझें कि इसका केवल एक ही रास्ता है हमारे अनुभव की प्रकृती कुछ भी रहियो अच्छी बुरी या भयानक ये हम पर निर्भर करता है कि हम उसे समझदारी में बदलते हैं या एक घाव में यदि हम उसे अपने भीतर एक घाव में बदलते हैं तो आपके अनुभव में जो हो चुका है दुर्भागे से उसे जिन्दा रखा हुआ है तो हम घायल बने रहना चाहते हैं या उसमें से समझदारी लेना चाहते हैं यदि हम उसमें से समझदारी लेते हैं, तो हम भविश्य को सुधार सकते हैं. कृपिया इतिहास को सुधारने का प्रयास न करें. इतिहास को सुधारने का अर्थ है हेरा फेरी. इतिहास को फिर से लिखना और कहना कि सब कुछ बढ़िया था. नहीं सब बढ़िया नहीं था, वो भयानक था लेकिन हम भविश्य को सुधार सकते हैं भविश्य को सुधारने के लिए कोई जादू की छड़ी नहीं है हमें योजना बनानी है, तयारी करनी है और भाग लेना है जिसे हम राष्ट्रियता कहते हैं उसके लिए लेकिन यदि हमने उसे घाव बना लिया, तो हमारे पास योजना बनाने की बुद्धि मत्ता तयारी के लिए पूर्व विवेख और भागीदारी के लिए उर्जा नहीं होगी क्योंकि हमारा दर्द सब कुछ खराब कर देगा जो हो चुका है उससे परेशान मत रहिए आईए हम सब मिलकर साउथ आफरिका के लिए एक बहतरीन भविश्य बनाएं जो कि एक अद्भुद्ध देश है और लॉट्री के बारे में मैं लॉट्री का नंबर आपको दे सकता हूँ लेकिन मैं आपको बता दूँ कि यदि आप बॉल को ठीक से हिट करते रहें तो आप लॉट्री को हिट कर लेंगे तो मैं उट्सुकता से एप्रिल में वहां आने की प्रतीक्षा कर रहा हूँ आप से मिलने की आशा है ये भी बहुत अच्छा लगा देखते हैं मेरी गूगली को आप जिल पाते हैं या नहीं झाल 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 झाल